Assalamualaikum, Happy New Year and Welcome to GFX Mentor में आपके डीचर इम्रान और बहुत अरसे के बाद फिर आपके लिए एक बड़ा मज़िदार सा टुटॉरियल लेकर आगे हो After Effects का ये चीज ये कहलाता है Parallax और 3D Parallax बहुत सिंपल सी चीज है हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को पता हो और लेड़ी किस तरह से लेकिन जिनको नहीं पता ये उनके लिए है इसमें हमें क्या जरूत है सिर्फ और सिर्फ फोटिशॉप में कुछ इमेजिस को ट्रीट करना है एंड आफ्टर एफेक्स में लाकर के 3D कैमरा मूव करना तो आईए स्टार्ट करते है और राइड वर्केम बाइक सो फर्स अफॉल हमें इमेजिस चाहिए और इमेजिस के लिए हम जाएंगे प्रस्टिड अनस्प्लाइश या पैक्सल्स जहां पर भी आपको मिल जाएं मेजिस वैसे जो मैं इमेजिस यूज करूँगा वो में नीचे लिंक में दे दूग आप लोगो सबसे पहले तो मैंने एक प्लेन स्काय सर्च किया है यहां पर और यह स्काय बड़ा बेतरीन है ओके जी सो यह स्काय मैंने स्लेक कर लिया देन आई नीच सम माउंटिन्स येस तिस वन और फाइनली हमें चाहिए ट्रीज तो बैसिकली हमने ये तीन इमेज़ फाइनल किये हैं और लेट मी शो यू कि ये क्या इमेज़ हैं एक तो ये बड़ा सिंपल सा प्लेन स्काय है ये ट्रीज हैं और ये माउंटिन्स बस ये तीन चीज़ें हमें चाहिए हैं और कुछ भी नहीं और राइट सो फिस्ट अफॉल एक चीज़ ज़रा समझ लें कि हमारी जो विडियो होगी वो 16 बाइन रैशो के होगी याने 1920 बाइ1080 लेकिन हमें जो फोटोशॉप में इमेज तयार करना है वो बहुत ज़ादा चौड़ा होगा क्यूं क्यूंकि हमें कैमरा पैन करना है इस करना है कि है जो हमारा स्काय है वो मैं ड्राग करके इसके उपड़ ला रहा हूं और इसको मैं थोड़ा सा रिसाइस कर रहा हूं वह इसको बहुत ज्यादा प्रोपॉर्शन में छोटा नहीं चाहाँ हूं मैं इतना रखके शिफ्ट के साथ यह कर लाता हूँ नौ याद क्लियर की कापी ले रहा हूं कंट्रूल जे मैंने किया कापी किया इसको मैं तकरीब यहां रख रहा हूं ठीक है इसको मास्क करें जल्दी से टेकर ब्रेश बहुत बड़ा सा सॉफ्ट प्रेश ले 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 एंड यहां राइट क्लिक करके देख लिए जगा हार्डनेस आपकी ले जीरो हो साइस बड़ा हो बहुत बड़ा नहीं है इतना से यह एस फ्लो मैपने ब्रेश का कम कर रहा हूं और धीरे-धीरे यहां से मैंने मिटा दिया कर देख लिए हम ने कुछ भी नहीं किया इस वाले को इतना सा मिटा दिया है जल्दी से या बलके मांटेंस चाहिए ह माउंटिन्स मैं अपने फोड़ो शॉप पर ही खोल रहा हूं माउंटिन्स सेलेक्ट करना इस वक्त इस पॉसिशन में बहुत एजी है मैं simply ये कर रहा हूँ कि object selection tool ले रहा हूँ और ये देखें आपको खुद बता रहा है कि क्या चीज़ सेलेक्ट करने है of course मुझे mountains सेलेक्ट करने है and control J ये आपके पास mountains सेलेक्ट हो करके अलग layer पर आ गए ठीक है इसको मैं उठा करके sorry यहाँ नहीं यार इस image को बंद करो ये लाना है यहाँ पर that's it save कर लें वहिया so इसको छोटा करें now याद रखेगा कि यार ये mountains जो है quite big मैं छोटा दरूर कर रहा हूँ लेकिन हमें साथ-साथ इसकी copies भी लेनी है now simply मैं copy लेकर के भी वही सारा काम कर रहा हूँ जो के पहले किया था and actually एतना दिखेंगे नहीं कोई मसला नहीं that's it मुझे पता है कि ये repeated सी चीज़ें आरही है that's totally fine कोई मसला नहीं है आप चाहें तो इनको थोड़ी सी shapes इसकी change कर सकते हैं but मैं नहीं कर रहा हूँ मैं simply इसको नाम दे रहा हूँ mountains save save जरूर करते रहा करे है बड़े मेंच पे काम कर रहे हैं तो sometimes होता है मसला and lastly हमें चाहिए trees और now trees को select करने के लिए अगर मैं object selection tool का का काम लेता हूँ सहीए मैंने यहां से click किया यह हमारे trees select हो गए और अगर मैं control J करूँ थोड़ी सी अजीब सी selection है मैं आपको दिखा देता हूँ let's say मैं यहां नीचे कोई और color fill कर देता हूँ आप देख रहे हैं बहुत बुरी सी selection है मैं एक बहुत पुराना तरीका जो मैंने एक वीडियो में बताया था मैं उससे इसको select करूँगा और बड़ा simple सा काम है channels के तरू में जा रहा हूँ let's see red channel it has more contrast मैंने इसकी copy लिए अगर यह तरीके कार नहीं देखा तो यहां उपर link दे रहा हूँ इसको जाकर कर देख लीजेगा that will be helpful for you guys यह मैंने selection बनाई and new layer पे जाकर के आप चाहें तो यहीं से copy ले ले अभी भी याद रखीगा के हमारी trees की selection कोई इतनी खास है नहीं लेकिन एक बड़ा मज़दार सा scene यह है कि अगर मैं यह वाला color pick कर लूँ और इस पूरी layer पर shift के साथ fill कर दूँ तो यह बड़ा अच्छा सा थोड़ा सा depth में color आ रहा है ठीक है and इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर रहा हूँ कोई मसला नहीं अभी अभी हम colors को adjust कर रहे हैं ठीक है somewhat like this and इन दूनों layers को मैंने merge किया और actually मैं brush के साथ इसकी transparency lock कर रहा हूँ brush के साथ थोड़ा सा paint कर रहा हूँ duck flow और कम कर रहे and somewhat like this so basically यार यह कुछ trees है हमारे and that's it यह हमारा एक scene बनी यह बहुत simple सा बहुत ही सादा सा इसको मैं save कर रहा हूँ I mean इस layer का नाम चेंज कर रहा हूँ trees and save sky को थोड़ा सा मैं adjust कर रहा हूँ because sky थोड़ा सा नीचे था and somewhat like this I think मुझे trees को थोड़ा और dark करना है trees को हमने थोड़ा सा dark किया now अब यह layers हैं थोड़ी सी बड़ी सी कोई मसला नहीं है यह हम अभी जब आफटर एफेक्स में जाएंगे तो सारी चीज़ां अजिस्ट हो जाएंगी इसको save करें and आजएं आफटर एफेक्स में आफटर एफेक्स में हमने जल्दी से यह PhD को इंपोर्ट किया लेकिन याद रखीगा जब आफ इस PhD को इंपोर्ट कर रहे होंगे तो make sure के आफ import as पे जाके composition retain layer size करें हम इस composition को use नहीं करने वारे हम इन सब को 16 by 9 के ratio पर लाएंगे तो इसको एक बार import कर लेंगे और तमाम layers आपके पास आ जाएंगी see यह composition is way too large हमें यह नहीं चाहिए हमें क्या चाहिए new composition so याद रखेगा के यह composition हम बना रहे है 1080 पर तो simply यह आपके पास custom sizes में भी दियावा है preset so यह आप ले सकते हैं let's go for 24 fps ठीक है and okay and यह हमारी करीब और कितनी देर किया है 30 seconds की now 30 seconds की हमें नहीं चाहिए composition let's change it control K and let's make it 10 seconds और यह जो layers थी हमें इनको लाना है यहाँ पर ठीक है और of course इनकी तर्टी बहुत ही out हुई है sky को मैं नीचे लेके जा रहा हूँ trees को उपर लेकर आ रहा हूँ mountains को यह आ रख रहा हूँ ठीक है यह हमारी पूरी सिंपसी composition है इनको थोड़ा सा adjust कर ले और sky हमारा यहां रहेगा trees हमारे तक्री बनिया रहेंगा plus इन सब को मैं कर रहा हूँ 3D ठीक है और एक ले रहा हूँ camera और अगर मैं अपने camera को move करता हूँ नहीं यह याद रखीगा कि इस तरह से move हमें नहीं करना है हमें in fact क्या करना है कि we need two views और two views के लिए बड़ा simple सा यहां से मैं आकर के यहां से ले रहा हूँ two views यह वाला हमारा जो view है that would be हमारा camera one और यह वाला view जो है मैं रख रहा हूँ top view ठीक है जी इस वक्रेंटली आपको देख रहा है कि यह हमारा camera है triangle और यह जो लकीर है यह वो सारी layers है so sky सबसे पहले तो मैं ले रहा हूँ और sky को मैं लेके जा रहा हूँ पीछे दूर बहुत दूर कर रहा हूँ don't worry यह अभी यहां पर बड़ा अजीब सा देख रहा है दूसरी चीज है हमारी mountains इनको मैं यह रख रहा हूँ ठीक है and that's it so अब अगर मैं अपने इस camera को यूँ move कर रहा हूँ तो कुछ यूँ देख रहा है लेकिन आप एक चीज़ देखें कि जो हमारा sky है वो बहुत छोटा सा हो चुका है what we can do के हम sky को scale up कर देते हैं so S मैंने प्रस किया और इसको मैंने scale up कर दिया that is covering the whole thing and mountains को मैंने थोड़ा सा scale up किया and yes इनको आप चाहें तो move कर ले यह नीचे की तरफ ठीक है ठीक and आपने simply animate करना है अपना camera point of interest and position दोनों को select करना है but पहले मैंने start लिया यहां से और 10 second में मैं जा रहा हूँ simply यहां पर now अब ज़रा इसकी animation चेक करें so this is kinda good यह बहुत simple है हमने सिर्फ देखा जाए तो सिर्फ दो ही layers को animate कि है अगर आप चाहें तो sky को थोड़ा सा उपर ले आए sky को select करें ज़रा and I guess यहां पर sky को उपर ले आए जैसे sky का आपको texture चाहिए आप use कर सकते हैं now याद रखीगा के color correction जो भी करनी है आप कर सकते हैं मैंने बड़ी simple सी चीज़ की है इसमें कोई एतिनी ज्यादा depth शायद आपको ना देखे लेकिन सिर्फ दो layers पे ही आपको काफी interesting सा result मिल रहा है यह कहलाता है parallax जब दूर की चीज slow move हो रही होती है और करीब की चीज fast move हो रही होती है आप बहुत सारी layers में भी trees रख सकते हैं आप बहुत सारी layers में चीज़ें रख सकते हैं birds उडा दे जो भी करना है कर लें यह बड़ा simple सा एक तरीकार है आप इससे बहुत interesting किसम के three dimensional चीज़ें बना सकते हैं so let's add something else so मैं यहाँ पर text डाल रहा हूँ मैंने simply happy new year type किया इस layer को मैं trees के पीछे रख रहा हूँ चीज़ें के जी और let's make this 3D as well और यह जो हमारी text बारी layer है इसको select करके मैं यहाँ रख रहा हूँ in fact अब इन सब चीज़ों को मैं थोड़ा और दूर कर रहा हूँ यह मेरा text है और यह मेरे trees है ठीक है? चलाएं अब दरज़ को अब यार यार लिख दिया मैंने happy new e ar and I think text को मैं थोड़ा सा बड़ा भी कर रहा हूँ let's go and select text font I think यहाँ दिख रहा हूँ that's it that's good, that's cool and let's see हमारी animation क्या बनी है that's it this is something really good happy new year back पर कहीं छुपा बसा दिख रहा हूँ let's go to one view and see this so this is it so this is it यह बड़ा simple सा एक project था बहुँ सिंपल सी चीज़ थी थी जादा difficult नहीं थी I hope आप लोगो यह पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please like करें share करें दोसों के साथ और subscribe नहीं किया तो please subscribe करें thank you